हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Saroj the apron girl channel में। आज की recipe है मटर पनीर। इस recipe को हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और मटर पनीर की ये recipe खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इन्हें पूड़ी, पराठे या फिर रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये मटर पनीर की सब्ज़ी सभी चीज़ों के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। तो चलिए मटर पनीर की recipe बनाना शुरू करते हैं। मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और उसमें डाला है टू टेबलस्पून तेल। तेल गर्म हो गया है तो इसमें मैंने डाली है पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा कट करके डाला है। इसके बाद इसमें डाली है तीन हरी मिर्च बारीक, इनको मैंने दो टुकड़ों में कट करके डाला है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसे लंबाई में कट कर लिया है। और अब इन सभी चीज़ों को हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। प्याज फ्राई हो गई है तो इसमें ऐड करेंगे टमाटर। यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे और इन्हें मैंने लंबाई में कट कर लिया है। और अब ऐड करेंगे नमक। नमक डालने से टमाटर और प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। और अब हमें इन्हें अच्छे से भूनना है, जब तक कि टमाटर अच्छे से गल ना जाए, सॉफ्ट ना हो जाए, तब तक हम इसको भून लेंगे। तो यहाँ पे मैंने टमाटर प्याज को कवर कर दिया है और कवर करके इसको हम पकाएंगे। और टमाटर और प्याज को ढककर मैंने दो मिनट पकाया था और अब आप देख सकते हैं टमाटर काफ़ी सॉफ्ट होकर के मैसी होने लगे हैं। तो यहाँ पे हमारा ग्रेवी बनाने के लिए मसाला तैयार है। इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे जब ये मसाला ठंडा हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पे लिया है पानी और पानी को मैंने बॉईल कर लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ मटर। मटर को हम पानी में बॉईल कर लेंगे। अगर आप फ्रोजन मटर का यूज़ कर रहे हैं तो आपको बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पे हरे मटर लिए थे और अब पानी में ये अच्छे से बॉईल हो गए हैं। ये देखिए इस तरीके से मटर यहाँ पे हमारे बॉईल हो गए हैं। और अब हम फ्लेम को ऑफ करके इन्हें पानी से अलग करेंगे। और अब हम बनाएंगे सब्जी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है डेढ़ बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने तेल लिया है। यहाँ पे मैंने तेल की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रखी है, आप चाहें तो कम तेल में भी इसे बना सकते हैं। इसके बाद इसमें डाल दिया है जीरा एक चम्मच और डाला है दो लौंग और एक तेज़पत्ता। और इसके बाद डालेंगे दो पिंच हींग। इसके बाद डाल रही हूँ इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी। हल्दी ज़्यादा मत डालिएगा, यहाँ इसमें हल्दी का हमें कम यूज करना है। और इसमें मैंने डाल दिया है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाला है लाल मिर्ची का पाउडर। तीखा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे ये पेस्ट जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक और टमाटर से जो पेस्ट बनाया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब ये देखिए पेस्ट हमारा अच्छे से भुन गया है। इसको मैंने लगभग पाँच से सात मिनट भुना है। इसमें से ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। और अब इसमें मैं लगभग दो से तीन चम्मच पानी ऐड कर रही हूँ ताकि जो हमारा जार के अंदर जो मसाला लगा रह गया था वो भी इसमें से निकल जाए। और अब इसे हमें और बिल्कुल अच्छे से पकाना है। ग्रेवी को हम जितने अच्छे से पकाएंगे उतनी ही हमारी जो सब्जी है वो टेस्टी बनेगी। मैंने इसको ढक दिया है, ढक करके मैं इसको पकाऊंगी अब। और अब ये देखिए यहाँ पे ऑयल एकदम सरफेस पे आ गया है, बिल्कुल अच्छे से हमारा मसाला भुन करके तैयार हो गया है। इसी तरीके से हमें मसाले को भूनना है। अब इसमें ऐड करेंगे फ्रेश मलाई। तो यहाँ पे मैं लगभग दो से तीन चम्मच फ्रेश मलाई का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे हमें फ्रेश मलाई का ही यूज़ करना है। और अब मलाई को भी हम ग्रेवी के अंदर मिक्स करके इसे हमें फिर से पकाना है। मलाई डालने से ग्रेवी के अंदर एक रिचनेस आ जाती है और सब्ज़ी जो है वो खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने मलाई को भी अच्छे से पका लिया है। इसके बाद ऐड कर देंगे इसमें बॉईल किए हुए मटर के दाने। और मटर को हमें ग्रेवी के साथ भूनना है थोड़ी सी देर के लिए, लगभग एक मिनट के लिए इसको हम भूनेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे पनीर। तो यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है और इसे छोटे छोटे पीसेस में मैंने कट करके डाला है। और इसे अब हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक कप पानी ऐड किया है। तो आप ग्रेवी जितनी थिक पसंद करते हैं या फिर जितनी भी पतली ग्रेवी आपको पसंद है उसी हिसाब से आप यहाँ पे पानी एडजस्ट कीजिएगा। और अब सभी चीज़ों को एकदम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। तो नमक यहाँ पे ध्यान से ऐड कीजिएगा क्योंकि हमने पहले ग्रेवी के लिए जो मसाला तैयार किया था उसमें भी नमक ऐड किया था। इसको अब हम कवर कर देंगे। अब यहाँ पे सब्जी को मैंने आठ से दस मिनट पका लिया है और आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया सब्जी हमारी तैयार हो गई है बनकर के। अब इसमें ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी जिसे मैंने रोस्ट करके लिया है।
कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें, तो इसलिए आप कसूरी मेथी ज़रूर ऐड कीजिएगा। और एक चम्मच डाला है इसमें कटा हुआ हरा धनिया। और अब इन सभी चीज़ों को भी हम कर लेंगे मिक्स। और मिक्स करने के बाद इसे ढक करके लगभग एक मिनट हमें और पकाना है ताकि सभी चीज़ों का फ्लेवर जो है वो सब्जी में आ जाए। तो मैंने इसको ढक दिया है और ढक करके हमें इसे एक मिनट पकाना है। और अब सब्जी को एक मिनट और पकाया था मैंने गरम मसाला और धनिया डालने के बाद। और लीजिए आपकी मटर पनीर की सब्जी एकदम तैयार है सर्व करने के लिए। तो एकदम आसान और टेस्टी मटर पनीर की recipe तैयार है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर recipe आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.